करीब नौ महीने के बाद राजद सुप्रीमो लालू यादव पटना लौटे थे। उसके बाद उनके समर्थकों में अपार खुशी थी। ठीक ढाई घंटे के बाद नीतीश कुमार उनसे मिलने पहुंचे और जैसे ही लालू ने नीतीश कुमार को देखा तो कहा, घबराने का नहीं, सब कुछ ठीक हो जाएगा। बता दें कि लगातार ये बातें चल रही थी कि नीतीश कुमार इस वक्त चौतरफा गिर चुके हैं। आनंद मोहन की रिहाई के बाद खास करके उन्हें दलित विरोधी बताया जा रहा है और लालू यादव का आना भी जो है इसी कड़ी से जोड़कर देखा जा रहा है। और लालू यादव ने भी साफ तौर पर आश्वस्त कर दिया कि अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। बता दें कि लालू यादव के बारे में तेजस्वी यादव ने खुले मंच से कहा था कि आप लोग जितना बेकरार हैं कि लालू यादव आपके बीच में आए, अब लालू जी भी उतना ही बेकरार हैं आप लोगों के बीच में आने के लिए। अब वो बिल्कुल स्वस्थ हैं। आपको पता होगा उनका किडनी ट्रांसप्लांटेशन हुआ है और उसके बाद से उनके स्वास्थ्य में अप्रत्याशित सुधार हुआ है। और इस बार तेजस्वी ने साफ इशारा कर दिया कि जब लालू यादव आएंगे तो एक्टिव पॉलिटिक्स का हिस्सा होंगे, मतलब खुले तौर पे कार्यकर्ताओं से मिलेंगे, नेताओं से मिलेंगे और हो सकता है कि पुराने अंदाज में मंच से भाषण भी देंगे, क्योंकि अब वो काफी स्वस्थ हो चुके हैं। तो नीतीश कुमार से लगभग और विजय चौधरी जो है मिलने पहुंचे थे, 20 मिनट तक दोनों में बातचीत हुई है। और इस वक्त जिस तरीके से बीजेपी Bihar में हमलावर है, उसको लेकर रणनीति बनाने में लालू यादव जुट गए हैं। और इस वजह से महागठबंधन के अंदर भी जिस तरीके से भाकपा माले विरोध कर रहे थे और कई तरह की जो है असहमतियां सामने आ रही थी, लालू यादव जब सामने होंगे तो उनको कहा जाता है कि वो चाणक्य कहे जाते हैं और सब कुछ हैंडल करने में माहिर हैं। तो कहीं ना कहीं लालू यादव का आना आरजेडी के साथ साथ महागठबंधन के लिए राहत की खबर है। और नीतीश कुमार को इस वक्त लालू यादव के साथ की सख्त दरकार है, क्योंकि इस वक्त वो चौतरफा घिरे हुए हैं। तो लालू यादव को लेकर तेजस्वी यादव ने साफ कर दिया था कि लालू यादव जो है अब जल्द ही आपके सामने आएंगे, खुलकर अब आपको मंचों से भाषण देते हुए भी दिख जाएंगे। और जिस तरीके से लगातार नीतीश कुमार विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने में लगे थे, अब उसके पीछे जो है मजबूती के साथ Bihar में रह करके नीतीश कुमार का साथ लालू यादव देने को तैयार हैं। तो कुल मिलाकर लालू यादव ने साफ तौर पे नीतीश कुमार को हिम्मत दी है, आश्वस्त किया है कि अब हम आ गए हैं, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि लालू यादव जब पटना आए हैं तो उसके बाद किस तरीके से आरजेडी अब जो है वो बीजेपी पर हमलावर होती है। हालांकि बीजेपी ने साफ कह दिया कि लालू नीतीश की वापसी जो है अब कभी संभव नहीं है। फिर आरजेडी की तरफ से पलटवार किया गया और कहा कि लालू यादव वो शख्स हैं जिन्हें 2015 में मोदी के विजय रथ को रोक दिया था, उस वक्त भी तब जब 2014 में नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता जो है जीतने के बाद प्रचंड प्रचंडता पर थी, लेकिन अब तो काफी एंटी इनकम्बेंसी है, विरोधियों के हाथ में काफी ऐसे मुद्दे हैं जिसके जरिए घेरा जा सकता है। और लालू यादव में भाषण की कला है, वो अगर चाहें तो मोदी के हर भाषण का काउंटर देंगे और वो ज्यादा प्रभावशाली होगा। जो जिस तरीके से लालू और नीतीश ने मिलकर 2015 में मोदी के विजय रथ को रोका था। क्या वो 2024 के लोकसभा चुनाव में मोदी के विजय यथ को, रथ को जो है वो रोक पाएंगे? ये अपने आप में एक दिलचस्प वाकया होगा, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन जो कुछ भी हो रहा है इस वक्त पूरे देश में विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने में, उसके पीछे मजबूती से लालू यादव हैं। चाहे कांग्रेस अध्यक्ष से मुलाकात हो या फिर ममता बनर्जी से या फिर अखिलेश यादव खुद जो है लालू यादव से मिलने पहुंचे थे और लालू यादव ने साफ तौर पे कह दिया कि इस बार किसी भी सूरत हाल में मोदी सरकार को सत्ता से बेदखल करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। यानी लालू यादव जो है पूरे दमखम के साथ अब पटना चले आए हैं नौ महीने के बाद। और जब वो आए थे तो उनके समर्थकों का उत्साह बता रहा था कि लालू यादव जब आते हैं तो उनके अंदर एक हिम्मत आ जाती है और लगता है कि वाकई में मोदी सरकार को रोका जा सकता है। तो अब देखने वाली बात होगी कि लालू यादव ने किस सेंस में कहा कि अब घबराने की जरूरत नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आखिर लालू यादव का वो कौन सा आत्मविश्वास है, वो कौन से पासे फेंकेंगे, कौन सी रणनीति चलेंगे, जैसा कि वो पासे फेंकने में और रणनीति बनाने में लालू यादव माहिर माने जाते हैं। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि आगे क्या कुछ होता है। लालू यादव आ गए हैं तो Bihar की पॉलिटिक्स जो है पहले से केंद्र में है ही, अब और ज़्यादा सेंटर्ड हो जाएगी। पूरे देश की सियासत का फैसला इस बार 2024 के लोकसभा चुनाव में Bihar से होना है। आप क्या कुछ सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।